सब्सक्राइब करें THE SPEED STUDY channel को और घंटी वाले बेल आइकन को ज़रूर दबाएं।
नमस्कार दोस्तों, आपका अपने परिवार THE SPEED STUDY पर एक बार फिर से स्वागत है। जैसा कि आप जान रहे होंगे दोस्तों, सेकंड चरण की जो लिस्ट है वो आ चुकी है। अभी बच्चों की सूची नहीं आई है, लेकिन ये उसमें आ गया है कि जो सेकंड चरण का एग्ज़ाम होना है दोस्तों, वो आपका 16 जनवरी से शुरू होगा और 30 जनवरी तक चलेगा। जी हाँ दोस्तों, पहला चरण आपका 28 तारीख से 15 तारीख तक का था और दूसरा चरण जो है वो दोस्तों 16 तारीख से स्टार्ट होगा और 30 तारीख तक होगा। तो चलिए आज हम चर्चा करते हैं दोस्तों महत्वपूर्ण वन्यजीव अभ्यारण्यों की। तो देखते हैं कि क्या-क्या प्रश्न इससे पूछे जा सकते हैं दोस्तों। हर टॉपिक का मैं सारा प्रश्न लेकर आऊँगा धीरे-धीरे दोस्तों। जैसा कि आप देख रहे हैं, पहला प्रश्न लिखा है, भारत में 1936 ईस्वी में स्थापित प्रथम राष्ट्रीय उद्यान है। जी हाँ दोस्तों, 1936 में जो है प्रथम राष्ट्रीय उद्यान कौन सा स्थापित किया गया था दोस्तों? पहला कान्हा है, दूसरा भरतपुर है, तीसरा राजा जी है, चौथा हेली है। तो इसमें बताना है दोस्तों, आप लोग मन में सोचिएगा, उसके बाद देखिएगा क्या सही कर पाते हैं कि नहीं दोस्तों। जी हाँ दोस्तों, 20 प्रश्न लिया हूं, देखिए कि क्या 20/20 आपको मिल पाता है कि नहीं दोस्तों। तो इसका सही जवाब होगा दोस्तों हेली राष्ट्रीय उद्यान। जी हाँ दोस्तों, इसका सही जवाब होगा दोस्तों हेली राष्ट्रीय उद्यान। वहीं अगर हम कान्हा की बात करें दोस्तों, तो कान्हा, किसली, सिमलीपाल और ये सब दोस्तों जो हमारा राष्ट्रीय उद्यान है वो हमारा कहाँ पर है, इसको आप कमेंट करके बताइएगा। राजाजी राष्ट्रीय उद्यान दोस्तों ये आप, आपका उत्तराखंड में है दोस्तों। उसी तरह भरतपुर पक्षी अभ्यारण्य दोस्तों, तो इसका ए और बी का आप लोग कमेंट करके बताइएगा। तो ये हो जाएगा सबसे प्रथम राष्ट्रीय उद्यान जो है वो हेली राष्ट्रीय उद्यान है। तो आइए इसके बारे में हम विस्तार से चर्चा करते हैं कि आखिर क्या है। देखिए दोस्तों, हेली राष्ट्रीय उद्यान प्रथम राष्ट्रीय उद्यान है जिसे वर्ष 1936 में बंगाल टाइगर की रक्षा के लिए उत्तर प्रदेश यानी कि उत्तराखंड के चमोली जिले में स्थापित किया गया था। जी हाँ दोस्तों, उत्तराखंड के चमोली जिले में स्थापित किया गया था बंगाल टाइगर की रक्षा के लिए। और कब दोस्तों? 1936 में। क्या नाम है? हेली राष्ट्रीय उद्यान। और इसका जो वर्तमान नाम है दोस्तों वो है जिम कार्बेट राष्ट्रीय उद्यान। जी हाँ दोस्तों, वर्तमान नाम क्या है? जिम कार्बेट राष्ट्रीय उद्यान। चलिए दोस्तों आगे चलते हैं अगले प्रश्न पर। क्या कह रहा है कि निम्नलिखित में से किस राज्य में दम्फा टाइगर रिजर्व स्थल स्थित है? जी हाँ दोस्तों, दम्फा टाइगर कहाँ पर स्थित है दोस्तों? तो दम्फा टाइगर वो आपका मिजोरम में स्थित है। जी हाँ दोस्तों, दम्फा टाइगर वो आपका मिजोरम में स्थित है। वहीं अगर उड़ीसा की बात करें तो चिल्का वन्यजीव अभ्यारण्य, नंदनकानन वन्यजीव अभ्यारण्य, ये सब आपका उड़ीसा में है दोस्तों। वहीं दोस्तों कर्नाटक की बात करें तो दम्फा टाइगर दोस्तों ये आपका मिजोरम में है। और असम में, असम में दोस्तों बहुत सारे हैं, एक का आप बताइएगा। तो चलिए दोस्तों देखते हैं कि आखिर ये दम्फा टाइगर के बारे में क्या है खास। तो देखिए दोस्तों, लिखा हुआ है कि दम्फा टाइगर मिजोरम में स्थित है और ये सबसे बड़ा वन्यजीव अभ्यारण्य। जी हाँ दोस्तों, मिजोरम का सबसे बड़ा वन्यजीव अभ्यारण्य कौन सा है? दम्फा टाइगर रिजर्व। जी हाँ दोस्तों, चलिए आगे चलते हैं दोस्तों, बांधवगढ़ राष्ट्रीय उद्यान। जी हाँ, बहुत अच्छा प्रश्न है कि बांधवगढ़ राष्ट्रीय उद्यान किस राज्य में स्थित है। जी हाँ दोस्तों, बांधवगढ़ राष्ट्रीय उद्यान दोस्तों मध्य प्रदेश में स्थित है। वहीं अगर दोस्तों गुजरात की बात करें तो गिरी राष्ट्रीय उद्यान, जी हाँ गिरी राष्ट्रीय उद्यान जो कि एशियाई शेरों के लिए प्रसिद्ध है दोस्तों, वो आपका कहाँ पर है? वो आपका कहाँ है दोस्तों? गुजरात में है। चलिए दोस्तों आगे चर्चा इसके बारे में, बांधव राष्ट्रीय उद्यान के बारे में विस्तृत चर्चा करते हैं, क्या है इसके खास में। तो देखिए दोस्तों, यह एक ऐसा राष्ट्रीय उद्यान है जो बत्तीस पहाड़ियों से घिरा हुआ, गजब, बत्तीस पहाड़ियों से घिरा हुआ है बांधवगढ़ राष्ट्रीय उद्यान। और यहाँ पर सफ़ेद बाघ तथा तेंदुआ पाए जाते हैं। क्या पाए जाते हैं दोस्तों? सफ़ेद बाघ तथा तेंदुआ पाए जाते हैं। चलिए दोस्तों अगले प्रश्न पर चर्चा करते हैं दोस्तों, क्या कह रहा है देखिएगा, भारत का सबसे बड़ा वनस्पति संग्रहालय कहाँ स्थित है? जी हाँ दोस्तों, भारत का सबसे बड़ा वनस्पति संग्रहालय कहाँ स्थित है? तो दोस्तों आप लोग बताइए, कलकत्ता, लखनऊ, देहरादून, पटना। इसका जो सही जवाब होगा दोस्तों वो हो जाएगा कोलकाता। जी हाँ दोस्तों, सबसे बड़ा नेशनल पार्क संग्रहालय कहाँ है? कोलकाता में है। तो आइए चर्चा करते हैं दोस्तों। देखिए कोलकाता में सबसे बड़ा वनस्पति संग्रहालय स्थित है, कहाँ पर? शिवपुर में। भारत का सबसे बड़ा वनस्पति संग्रहालय है और विलियम रॉक्सबर्ग ने इसकी स्थापना की थी सत्रह सौ पंचानवे ईस्वी में। जी हाँ दोस्तों, विलियम रॉक्सबर्ग ने सत्रह सौ पंचानवे ईस्वी में इसकी स्थापना की थी। चलिए दोस्तों आगे देखते हैं। देख रहे हैं दोस्तों सरिस्का और रणथंभौर। जी हाँ दोस्तों, बहुत जबरदस्त क्वेश्चन। सरिस्का और रणथंभौर निम्नलिखित में से किसके लिए सुरक्षित स्थान है? तो सबसे पहले दोस्तों आप लोग कमेंट करके बताइए कि सिरिस्ता, सरिस्का और रणथंभौर ये किस राज्य में पड़ता है दोस्तों। तो याद रखें ये बाघ के लिए है दोस्तों, बाघ के लिए जो सुरक्षित स्थल है वो क्या है? सरिस्का। वहीं दोस्तों अगर एक सींग के गेंडे के लिए जो है, एक सींग के गेंडे के लिए कौन सा वन्यजीव अभ्यारण्य प्रसिद्ध है, ये आप कमेंट करके बताइए। तो दोस्तों सरिस्का और रणथंभौर जो है ये दोस्तों राजस्थान में पड़ता है। कहाँ पर? राजस्थान में। आइए चर्चा करते हैं। देखिए दोस्तों सरिस्का और रणथंभौर बाघ के लिए सुरक्षित है, ये दोनों टाइगर रिजर्व, ठीक। सरिस्का और रणथंभौर किसके लिए दोस्तों? बाघ के लिए। रणथंभौर नेशनल पार्क को वर्ष उन्नीस सौ तिहत्तर में, और जबकि जो आपका सरिस्का है इसे उन्नीस सौ अठहत्तर में टाइगर रिजर्व घोषित किया था। दोस्तों यह जो ये है ये बनास नदी, इसके उत्तर में बनास नदी है और इसके दक्षिण में चंबल नदी है। जी हाँ दोस्तों, आगे देखिए गेंडे के, देखिए आ गया वो प्रश्न जो मैंने पूछा दोस्तों, वो आ गया कि गेंडे के लिए प्रसिद्ध अभ्यारण्य कौन सा है, यह किस राज्य में स्थित है। तो देखिए दोस्तों गेंडे के लिए केवल एकमात्र राष्ट्रीय उद्यान है काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान, जो कि असम में है। किसके लिए प्रसिद्ध है दोस्तों? गेंडे के लिए। वहीं देखिए गिर राष्ट्रीय उद्यान ये कहाँ पर है दोस्तों? गुजरात, जो कि एशियाई शेरों के लिए प्रसिद्ध है। रणथंभौर राष्ट्रीय उद्यान, रणथंभौर अभी अभी हमने पढ़ा दोस्तों बाघ के लिए रिजर्व है। और वहीं जिम कार्बेट राष्ट्रीय उद्यान ये आपका कहाँ है दोस्तों? उत्तराखंड में है। तो चलिए विस्तार में देखते हैं इसके बारे में क्या खास है दोस्तों। तो देखते हैं लिखा क्या है दोस्तों, काजीरंगा नेशनल पार्क। जी हाँ दोस्तों, काजीरंगा नेशनल पार्क नेशनल पार्क उत्तर पूर्वी राज्य असम में स्थित है। जी हाँ दोस्तों, एक सींग वाले गेंडे के लिए प्रसिद्ध है और भारत का एकमात्र प्राकृतिक वास स्थल है जहां पर एक सींग वाले गेंडे रहते हैं। और 2015 में इसको यूनेस्को की विरासत सूची में शामिल किया गया। जी हाँ दोस्तों, यूनेस्को की विरासत सूची में इसको कब शामिल किया गया? 2015 में दोस्तों। चलिए आगे देखते हैं क्या कह रहा है कि भारत का कौन सा क्षेत्र उष्णकटिबंधीय सदाबहार वन से आच्छादित हुआ है। जी हाँ दोस्तों, तो उष्णकटिबंधीय सदाबहार वन से दोस्तों ये आपका पूर्वी घाट आच्छादित हुआ है, वो पश्चिमी घाट दोस्तों, पश्चिमी घाट आच्छादित हुआ है। वहीं अगर हम आप, आपको आपको बता दें दोस्तों कि जो उष्णकटिबंधीय क्षेत्र हैं, जो आपकी सात बहनें हैं, सेवन सिस्टर के नाम से जानी जाती हैं दोस्तों, पूर्वी राज्य, ठीक, पूर्वोत्तर भारत, जिसमें आपका मिजोरम, मणिपुर, मेघालय, त्रिपुरा, ये सब अगर ये सब जो आता है दोस्तों, इसी में दोस्तों एक और जुड़ जाएगा, वो आ जाएगा पश्चिम घा, पश्चिमी घाट। ये सभी उष्णकटिबंधीय क्षेत्र हैं। उष्णकटिबंधीय का मतलब क्या होता है दोस्तों? जहां पर वर्षा जो हो वो 200 सेंटीमीटर से अधिक हो। जी हाँ दोस्तों, अगर वर्षा 200 सेंटीमीटर से अधिक हो रही है तो उसे क्या कहेंगे दोस्तों? उसे कहेंगे उष्णकटिबंधीय सदाबहार वन। तो चलिए दोस्तों देखते हैं क्या कह रहा है इसके बारे में, देखते हैं, समझते हैं। उष्णकटिबंधीय सदाबहार देखिए आ गया दोस्तों, 200 सेंटीमीटर से अधिक वर्षा हो, और ये क्या क्या है? अंडमान निकोबार द्वीप समूह, असम, मेघालय, नागालैंड, मिजोरम, मणिपुर, त्रिपुरा और पश्चिमी तटीय मैदान। जी हाँ दोस्तों, मैंने कहा ना कि सेवन सिस्टर जो है वो आपकी, और अंडमान निकोबार और ये पश्चिमी घाट। ये देखिए जबरदस्त क्वेश्चन दोस्तों, एक प्रश्न तो फिक्स ही रहता है। क्या कह रहा है? अन्नामलाई की, अन्नामलाई टाइगर रिजर्व किस राज्य में है? जी हाँ दोस्तों, अन्नामलाई टाइगर रिजर्व किस राज्य में है दोस्तों? तो अन्नामलाई दोस्तों तमिलनाडु में है। याद रखिए, पूर्वी घाट और पश्चिमी घाट के मिलन स्थल को क्या कहते हैं दोस्तों? तो इसे कहते हैं नीलगिरी की पहाड़ियां। जी हाँ दोस्तों, इसे क्या कहते हैं दोस्तों? नीलगिरी की पहाड़ियां। और यहीं पर दोस्तों नीलगिरी की पहाड़ी के नीचे ही दोस्तों आपकी है क्या? अन्नामलाई की पहाड़ी, और अन्नामलाई टाइगर रिजर्व भी वहीं पे है। तो ये कौन सा एरिया है दोस्तों? ये आपका तमिलनाडु है, अर्थात सी ऑप्शन सही हो जाएगा। ये देखते हैं कुछ खास इसमें। तो देखिए दोस्तों, वन्य जीव संरक्षण अधिनियम 1972 के द्वारा इसको 2007 में टाइगर रिजर्व घोषित किया गया था। और इसका पूर्व नाम दोस्तों क्या था? इंदिरा गांधी अभ्यारण्य। जी हाँ दोस्तों, इसका पूर्व नाम क्या था? इंदिरा गांधी अभ्यारण्य। चलिए दोस्तों एक चीज और आ गया, पेरियार टाइगर रिजर्व। देखिए प्रश्न भी पूछा जाता है कि पेरियार नदी पर कौन सा बांध बना है दोस्तों? इडुक्की बांध। कौन सा बांध दोस्तों? इडुक्की बांध। क्या नाम है उसका? इडुक्की बांध। जी हाँ दोस्तों, इडुक्की बांध किस नदी पर, किस नदी पर है? पेरियार नदी पर है। और वहीं अगर पेरियार टाइगर रिजर्व की बात की जाए दोस्तों, तो कमेंट करके बताइए दोस्तों कि पेरियार टाइगर रिजर्व ये कहाँ पर है दोस्तों। मैं आप अगर बता दूं दोस्तों तो ये केरल में है। पेरियार टाइगर रिजर्व कहाँ है दोस्तों? केरल में है। जी हाँ। वहीं दोस्तों आगे अगर हम चर्चा करें, पेरियार टाइगर रिजर्व दक्षिण भारत के पश्चिमी घाट पर स्थित केरल राज्य के इडुक्की, देखिए दोस्तों आ गया इडुक्की, कोट्टायम और पथनीमिट्टा जिले में स्थित है और 1982 में इसे स्थापित किया गया था। कब स्थापित किया गया था? 1982 में। तो डायरेक्ट प्रश्न याद रखिए दोस्तों, पेरियार टाइगर रिजर्व कहाँ है दोस्तों? ये आपका पश्चिमी घाट जो कि केरल राज्य में है। और कभी-कभी पूछा जाता है दोस्तों इडुक्की बांध परियोजना, तो वो कहाँ, किस नदी पर है? पेरियार नदी पर है। चलिए दोस्तों आगे चर्चा करते हैं। मानस वन्यजीव अभ्यारण्य, गजब का प्रश्न है दोस्तों। मानस वन्यजीव अभ्यारण्य, तो मानस वन्यजीव अभ्यारण्य दोस्तों कहाँ पर है? असम में है। वहीं तमिलनाडु की अगर बात की जाए, तमिलनाडु में अभी अभी हमने पढ़ा दोस्तों अन्नामलाई टाइगर रिजर्व। वहीं दोस्तों और अगर हम बात करें तो ये आपका हिमाचल प्रदेश है और हिमाचल प्रदेश में दोस्तों क्या है ये आप बताइएगा। हिमाचल प्रदेश में कौन सा वन्यजीव अभ्यारण्य है इसको आप बताइएगा। तो मानस वन्यजीव अभ्यारण्य के बारे में चर्चा करते हैं दोस्तों, क्या कह रहा है देखिएगा। मानस वन्यजीव अभ्यारण्य भारत के उत्तर पूर्वी राज्य असम में स्थित है और Bhutan royal Manas national park के समीप स्थित है। यह बाघ एक एवं हाथी के लिए आज मतलब, संरक्षित किया गया है। बाघ और हाथी कहाँ पर? मानस वन्यजीव अभ्यारण्य में है। और जंगली भैंसों के लिए भी इसे प्रसि-, यह प्रसिद्ध है और यूनेस्को की विश्व विरासत सूची में शामिल है दोस्तों। तो प्रश्न कभी-कभी पूछा जाता है कि निम्न में से कौन सा यूनेस्को की विश्व विरासत सूची में स्थित नहीं है दोस्तों, तो उसमें आपको पता होना चाहिए कौन सा स्थित है। तो एक वीडियो मैं लेकर आऊंगा दोस्तों जिसमें यह बताया जाएगा कि कौन सा विश्व विरासत सूची में स्थित है और कौन सा स्थित नहीं है दोस्तों। तो चलिए दोस्तों आगे चर्चा करते हैं। गिर जंगल किस राज्य में स्थित है? जी हाँ दोस्तों, गिर नाम आ गया तो जान लीजिए गिर को मतलब गुजरात दोस्तों, और गुजरात जो है एशियाई शेरों के लिए प्रसिद्ध है। वहीं केरल दोस्तों, केरल में इडुक्की बांध परियोजना केरल में है दोस्तों। और वहीं केरल जो है दोस्तों मिर्च मसालों की जो है सबसे ज़्यादा उत्पादन केरल में ही होता है दोस्तों। जम्मू कश्मीर अगर केसर की बात की जाए दोस्तों तो जम्मू कश्मीर के केसर को जीआई टैग भी मिला है। कर्नाटक की बात की जाए दोस्तों तो कर्नाटक में कौन सा वन्यजीव अभ्यारण्य है ये आप कमेंट करके बताइएगा दोस्तों। कर्नाटक में कौन सा वन्यजीव अभ्यारण्य है इसको आप कमेंट करके बताइएगा दोस्तों। आगे चलते हैं, देखिए दोस्तों ये उसमें आ गया है, देखिए सब चीज़ लिखा है कि एशियाई शेरों के लिए प्रसिद्ध है। दक्षिण अफ्रीका के अतिरिक्त विश्व का एकमात्र स्थल है जहां एशियाई शेर पाए जाते हैं। तो चलिए दोस्तों आगे देखते हैं बांदीपुर राष्ट्रीय उद्यान, गजब का प्रश्न है दोस्तों। बांदीपुर राष्ट्रीय उद्यान किस राज्य में स्थित है दोस्तों? आप लोग कमेंट करके बताइए दोस्तों, बांदीपुर राष्ट्रीय उद्यान किस राज्य में स्थित है? तो वैसे दोस्तों मध्य प्रदेश होना चाहिए, देख लेते हैं, कर्नाटक है दोस्तों, देख लीजिए। बांदीपुर राष्ट्रीय उद्यान दोस्तों कर्नाटक में स्थित है और रेड हैंडेड गिद्ध, चीतल और बृहद बाइसन और भारतीय हाथी यहाँ पर पाए जाते हैं। और 1973 में बाघ परियोजना के अंतर्गत बाघ आरक्षित क्षेत्र इसको घोषित किया गया था। जी हाँ दोस्तों, तो क्या बताया दोस्तों, बांदीपुर नेशनल पार्क कहाँ पर स्थित है? बांदीपुर राष्ट्रीय उद्यान ये आपका कर्नाटक में स्थित है दोस्तों। चलिए अगले प्रश्न पर चलते हैं दोस्तों, गजब का प्रश्न है। सुंदरवन टाइगर रिजर्व किस राज्य में स्थित है? जी हाँ दोस्तों, सुंदरवन टाइगर रिजर्व किस राज्य में स्थित है? तो सुंदरवन चूंकि नाम से ही स्पष्ट हो रहा है, गंगा ब्रह्मपुत्र का डेल्टा जहां पर बनता है अर्थात वहीं पर सुंदरवन पाया जाता है आपका, सुंदरवन का डेल्टा या तो सुंदरवन क्यों कहा जाता है दोस्तों? क्योंकि यहाँ पर सबसे ज़्यादा मैंग्रोव वनस्पतियाँ पाई जाती हैं। प्रश्न डायरेक्ट पूछा जाता है कि मैंग्रोव वनस्पतियाँ कहाँ पाई जाती हैं दोस्तों? तो मैंग्रोव वनस्पतियाँ सुंदरवन में पाई जाती हैं, जो कि कहाँ है दोस्तों? पश्चिम बंगाल में है। जी हाँ। उड़ीसा का शास्त्रीय नृत्य पूछा जाए दोस्तों तो ओडिसी है। जी हाँ दोस्तों, ओडिसी जो है यहाँ की भाषा भी है दोस्तों। वहीं दोस्तों आंध्र प्रदेश देखिए, आंध्र प्रदेश का जो है ये शास्त्रीय जो नृत्य है वो क्या हो जाएगा, आप कमेंट करके बताइए दोस्तों। आगे चलते हैं। वहीं दोस्तों क्या कह रहा है देखिए, अब इसमें आ गया कि गंगा नदी के डेल्टा क्षेत्र में स्थित है और जैवमंडल आच्छादित क्षेत्र है। यह बांग्लादेश बांग्लादेश के साथ अपनी सीमा साझा करता है। तो प्रश्न पूछ लिया जाता है कभी-कभी दोस्तों कि वह कौन सा टाइगर रिजर्व है जो अपनी सीमा दूसरे देश के साथ साझा करता है, तो वो सुंदरवन टाइगर रिजर्व है दोस्तों, जो कि बांग्लादेश के साथ अपनी सीमा साझा करता है दोस्तों। तो चलिए दोस्तों आगे हम चर्चा करते हैं, कुछ थोड़ा सा ट्रिक बता देते हैं आपको दोस्तों, कुछ ट्रिक बता देते हैं कि आखिर हम कैसे याद करेंगे वन्य जीव अभ्यारण्य को। तो अगर हम असम की बात करें दोस्तों, किसकी बात करें दोस्तों, अगर हम दोस्तों असम की बात करें, कहाँ की, अगर हम असम की बात करें दोस्तों तो सुनिएगा, मानस, मानस गर्म पानी की तलाश में, मानस गर्म पानी की तलाश में, जी हाँ दोस्तों, मानस गर्म पानी की तलाश में काजी सोना रूपी काजी के पास गया, सोना रूपी काजी के पास गया। जी हाँ दोस्तों, सोना रूपी काजी के पास गया। तो देखिएगा दोस्तों, मानस वन्यजीव अभ्यारण्य कहाँ है? असम में है। गर्म पानी वन्यजीव अभ्यारण्य कहाँ है? असम में है। तलाश देखिए लिखा है दोस्तों, तो तलाश का मतलब कुछ नहीं दोस्तों, उसको हटा दीजिएगा। सोना रूपी लिखा है दोस्तों, तो सोनाई रूपा वन्यजीव अभ्यारण्य कहाँ है? यही है। काजी लिखा है दोस्तों, काजीरंगा वन्यजीव अभ्यारण्य असम में ही है। और एक और दोस्तों ओरांग, ओरांग बाघ अभ्यारण्य है दोस्तों, ओरांग बाघ अभ्यारण्य कहाँ है दोस्तों? असम में है। तो याद रखिएगा, इसको लिख लीजिएगा, ट्रिक है दोस्तों, मानस गर्म पानी की तलाश में सोना रूपी काजी के पास गया दोस्तों, इतना ये है और ओरांग एक और जुड़ जाएगा। वहीं दोस्तों असम के अलावा अगर किसी और राज्य की बात करें दोस्तों, उत्तराखंड की बात करें, कहाँ की दोस्तों? उत्तराखंड की बात करें तो देखिए उत्तराखंड में कौन कौन से वन्यजीव अभ्यारण्य हैं। उत्तराखंड की बात करें तो उत्तराखंड में गोविंद नाम का व्यक्ति, क्या नाम है दोस्तों? गोविंद नाम का व्यक्ति जिम गया। कहाँ गया? गोविंद नाम का व्यक्ति जिम गया, जहां पर उसने राजा जी को, राजा जी को माला पहनाकर गंगोत्री भेज दिया। जी हाँ दोस्तों, राजा जी को माला पहनाकर कहाँ भेज दिया? गंगोत्री भेज दिया। यानी कि गोविंद नाम का व्यक्ति जिम गया, जो कि राजा को माला पहनाकर कहाँ भेज दिया? गंगोत्री भेज दिया। तो गोविंद नेशनल पार्क कहाँ है दोस्तों? गोविंद नेशनल पार्क जो है उत्तराखंड में है। Jim Corbett national park Uttarakhand में है। राजा जी नेशनल पार्क उत्तराखंड में है दोस्तों। माला से आपका क्या हो जाएगा? मालन पशु विहार कहाँ है? उत्तराखंड में है। वहीं गंगोत्री नेशनल पार्क दोस्तों कहाँ है? ये आपका उत्तराखंड में है। तो ये आपका उत्तराखंड का है दोस्तों। पहला मैंने असम का बताया, मानस गर्म पानी की तलाश में सोना रूपी काजी के पास गया। दूसरा मैंने उत्तराखंड का बता दिया दोस्तों। आइए एक, एक और ले लेते हैं दोस्तों, एक और ले लेते हैं, तीन आज लेंगे और आगे कल लेंगे दोस्तों।
तीसरा क्या है दोस्तों, तीसरा अगर हम छत्तीसगढ़ का ले लें दोस्तों, छत्तीसगढ़ में क्या क्या है देखिएगा। छत्तीसगढ़ में है कि छत्तीसगढ़ में बादल फटने से, बादल फटने से सीता नदी में बाढ़ आ गई। जी हाँ दोस्तों, बादल फटने से सीता नदी में बाढ़ आ गई और इससे संजय, जी हाँ दोस्तों, इससे संजय और इंद्रावती बह गए। जी हाँ दोस्तों, संजय और इंद्रावती बह गए। तो बादल फटने से, तो इंद्रावती का मतलब इंद्रावती राष्ट्रीय उद्यान, संजय का मतलब संजय राष्ट्रीय उद्यान, सीता नदी का मतलब सीता नदी वन्यजीव अभ्यारण्य, बादल फटने का मतलब बादल खोल वन्यजीव अभ्यारण्य। तो ये सब कहाँ पर है दोस्तों? तो ये सब छत्तीसगढ़ में है। आज की ट्रिक दोस्तों मज़ा आई हो तो ज़रूर लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा दोस्तों। वहीं दोस्तों आपको बता दें कि जो है एयरफोर्स की जो क्लासेस हमारी चली हैं, अगर कोई भी स्टूडेंट आपके संपर्क में हो जो एयरफोर्स की तैयारी करना चाहता हो दोस्तों, तो पूरी वीडियो दोस्तों फ्री में पड़ी हुई है प्लेलिस्ट पर, वहां पर जाकर वो देख सकता है। तो धन्यवाद दोस्तों, मिलेंगे अगले वीडियो में। नमस्कार, धन्यवाद, जय हिंद।